नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ september, अक्टूबर और november मंथ में जो Hpssc द्वारा geography के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो आज मैं हम आज मैं आपके लिए geography के क्वेश्चंस लेके आया हूँ। तो इस इस वीडियो में हम ओनली geography के जो क्वेश्चंस है बस वही डिस्कस करेंगे, और साथ में शायद बीच में genral science के कुछ क्वेश्चंस आएंगे क्योंकि साथ साथ में आए थे, तो हम उनको भी साथ साथ में डिस्कस कर लेंगे। तो इससे पहले जिन्होंने मेरे hp gk के जो दोनों पार्ट नहीं देखे हैं और geography का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है जो september, अक्टूबर, november में आए थे क्वेश्चंस, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, जिसके परिणाम स्वरूप किसके परिणाम स्वरूप ब्लॉक माउंटेन का निर्माण हुआ है? तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी, भ्रंशन। और फ्रेंड्स, इसमें आप याद रखना कि जितने भी मैं आपको ये आंसर बताऊंगा ये प्रोविजनल आंसर की जो प्रोवाइड करवाई गई है hpssc के द्वारा, तो उसके अकॉर्डिंग होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the horizontal movement of air is called, हवा की क्षैतिज चाल क्या कहलाती है? तो हवा की क्षैतिज चाल हॉरिजॉन्टल मूवमेंट क्या कहलाती है? पवन, विंड। तो हॉरिजॉन्टल पवन यानी ऐसे, तो जब हवा ऐसे चलती है तो उसको बोलते हैं तो सिंपल पवन। और जब पवन चलती है वर्टिकली तो उसको क्या बोलते हैं? संवहन या कन्वेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest island in Indian Ocean is, तो हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो करेक्ट आंसर है मेडागास्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is not a green house gas, कौन सी हरितगृह गैस नहीं है? तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन डी, नाइट्रोजन। तो आपको एक टॉपिक क्या रखना है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस वाले, मतलब जितनी भी ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो आपको याद रखनी है कि कौन कौन सी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following is the structurally the most stable region, तो निम्न में से कौन सा संरचनात्मक तौर पर सबसे स्थायी क्षेत्र है? तो करेक्ट आंसर है द डेक्कन प्लेट्यू, दक्षिण पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which river are the marble falls located, किस नदी पर संगमरमर प्रपात स्थित है? तो करेक्ट आंसर आएगा option C, Narmada. Next question है, a body falling freely under the action of gravity has, तो करेक्ट आंसर है नो वेट। तो ये genral science का बीच में क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the friction in a flowing fluid is called, तो प्रवाहित तरल में घर्षण कहलाता है, तो करेक्ट क्या कहलाता है? Option C, viscosity. Next question है, वाटर इज द, तो वाटर क्या है एक, तो ये है polar compound, option B is correct. Next question है, 95% इथेनॉल इज कॉल्ड, तो क्या कहलाता है 95% ethanol? Rectified spirit. Next question है, what is the percentage of nitrogen in the atmosphere of the earth, तो नाइट्रोजन की कितनी परसेंट एटमॉस्फेयर में? 78.03%। तो आपको याद रखना है कि नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का, तो कार्बन डाइऑक्साइड कितना है? 0.03%।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which planet is nearly as big as earth? तो कौन सा पृथ्वी के लगभग कितना बड़ा ग्रह है? तो वीनस, शुक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च वेग से बनने वाले रेतीले टिब्बे क्या कहलाते हैं? The sand mound formed by the high speed of wind is called dune. Next question क्या है, Suez canal connects Red Sea with, Suez नहर जोड़ती है लाल सागर को, तो सुएज नहर लाल सागर को जोड़ती है भूमध्य सागर से, मेडिटेरेनियन सी से। तो आपके जितने भी मैं क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ ये आपके आने वाले एग्जाम में मेनली जो टी जी टी आर्ट्स का कमीशन आ रहा है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप टापू अवस्थित है, तो लक्षद्वीप टापू कहाँ पे है? अरब सागर में। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ये दक्षिण भारत है तो यहाँ पे क्या है? अरब सागर, और यहाँ पे क्या है? बंगाल की खाड़ी। तो लक्षद्वीप यहाँ पे है अरब सागर में और अंडमान निकोबार यहाँ पे है तो बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? तो सूरत किस नदी के तट पर है? ताप्ती नदी पे। नेक्स्ट है, वायरसेस आर, तो प्रोविजन आंसर की में आंसर था यूनिसेलुलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, water in a plant is transported by, तो पानी जो पानी में जल प्रवाहित होता है किसकी वजह से होता है? कौन करता है प्रवाहित इसको? जाइलम। और फूड को कौन करता है? फ्लोएम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, chewing gum is made from, तो च्यूइंग गम जो होती है वो किससे बनती है? लेटेक्स से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is dry ice? तो ड्राई आइस क्या होती है? ये होती है सॉलिड सी ओ टू, यानी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या बोलते हैं? Dry ice. नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is at the centre of our solar system, कौन हमारे सौरमंडल के मध्य में स्थित है? तो कौन है? Sun. Option D is correct. Next question है, which is also known as fossil planet, तो कौन जीवाश्म ग्रह भी कहलाता है? तो option A moon. Next question है कि उत्तर, उत्तर अयनांत कब होता है? समर सोलिस्टिस इज ऑन, तो करेक्ट आंसर आएगा इसमें 21 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which atmospheric layer play plays role in radio communication, तो रेडियो संचार में कौन सी वायुमंडलीय परत भूमिका निभाती है? आयनोस्फीयर। तो सबसे पहले आपको मिलेगी ट्रोपोस्फीयर जो सबसे करीब है, यानी जहाँ पे सभी प्रकार की वायुमंडलीय घटनाएँ होती हैं। उसके बाद सबसे पहले ट्रोपोस्फीयर, उसके बाद स्ट्रेटोस्फीयर। तो स्ट्रेटोस्फीयर में आपको क्या मिलेगा? तो मान लो ये है आपकी ट्रोपोस्फीयर और ये है आपकी स्ट्रेटोस्फीयर। तो स्ट्रेटोस्फीयर में क्या मिलेगा आपको? ओजोन लेयर। और तीसरी मीजोस्फीयर जो सबसे ठंडी होती है।
Next question, which is not a green house gas. तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि ग्रीन हाउस गैस का जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कोई ना कोई क्वेश्चन इसमें आ ही रहा है। तो पूछा है which is not a green house gas, तो कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? Carbon monoxide. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, टॉर्नेडो किस क्षेत्र में आता है? तो टॉर्नेडो आता है यूएसए में, यूएसए और मैक्सिको, मैक्सिको में आता है टॉर्नेडो। और कैरिबियन सागर या अटलांटिक महासागर में इसको क्या बोलते हैं हम? तो कैरिबियन सागर में इसको बोलते हैं हरिकेन, और हिंद महासागर में बोलते हैं चक्रवात, और चाइना ची, दक्षिण चीन सागर में टाइफून, और ऑस्ट्रेलिया में विली विली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, humidity is measured by which instrument. तो ह्यूमिडिटी किससे मेजर की जाती है? हाइग्रोमीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, isohels are lines of equal. तो आइसोहेल्स किस मतलब आइसोहेल्स रेखाएं क्या दर्शाती हैं समान? तो सनशाइन, धूप की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी शीत समुद्री धारा है? तो प्रोविजनल आंसर की में प्रोवाइड कराया गया है आंसर गिनी धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंडा जल डमरू मध्य हिंद महासागर को जोड़ता है। तो सुंडा जल डमरू मध्य हिंद महासागर को जोड़ता है जावा समुद्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्टोरिया झील किस महाद्वीप में स्थित है? तो विक्टोरिया झील स्थित है अफ्रीका महाद्वीप में, ऑप्शन सी इज करेक्ट. और क्वेश्चन आता है कि नील नदी कहाँ से निकलती है? तो नील नदी निकलती है विक्टोरिया झील से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत में राउरकेला किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो राउरकेला प्रसिद्ध है आयरन एंड स्टील के लिए, लोहा और इस्पात के लिए। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि टिस, टिस्को, तो Tata iron and steel company की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी 1907 में जमशेदपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश का पुराना नाम पर्शिया था? तो पर्शिया किसका नाम था पुराना? ईरान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, north south extent of India is, Bharat की उत्तर से दक्षिण की दूरी कितनी है? तो मान लो ये है भारत का उत्तरी पॉइंट और यह है दक्षिणी पॉइंट, तो यानी कि ऐसे है लगभग भारत, तो आप यहाँ से कर सकते हैं ऐसे ऐसे कुछ भी मान लो, तो यह मान लो उत्तरी पॉइंट, यह है दक्षिणी पॉइंट, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है? 3214 किलोमीटर। तो आप कैसे याद रखेंगे इसको? तो पहले लिखोगे आप 1 2 3 और जो 4 आएगा सबसे लास्ट में आएगा, तो 3214 किलोमीटर। और ये है पश्चिमी पॉइंट और ये है यहाँ पे पूर्वी पॉइंट, तो पश्चिम से लेके पूर्व तक की दूरी कितनी है? तो ये है 2933 किलोमीटर। तो आप कैसे याद रखोगे इसको कि 3 गुणा 3 कितने होते हैं? 9, और 3 को कितनी बार मल्टीप्लाई किया है? 2 बार, तो 2933 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम और 3214 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण तक की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुर्जिल दर्रा भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो बुर्जिल दर्रा कहाँ पे है? जे एंड के में, जम्मू और कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाभारत श्रृंखला किस देश में स्थित है? तो महाभारत श्रृंखला स्थित है नेपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवादी पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किसका एक भाग है? तो जवादी पहाड़ियाँ किसका भाग है? पूर्वी घाट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है? तो आपको जो भारत की नदियाँ हैं उनको आपने ध्यान से देखना है कि कौन पूर्व की तरफ बहती है, कौन पश्चिम की तरफ बहती है। तो पूर्व की तरफ बहने वाली नदी मैंने आपको बताया था कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। और यहाँ पे आपको याद रखना है मेनली जो है नर्मदा और ताप्ती। तो अगर आपको ऑप्शन में नर्मदा और ताप्ती दिखेगा कि वेस्ट फ्लोइंग पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, तो आपका आंसर आएगा नर्मदा और ताप्ती। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है? तो कौन सी है? नर्मदा। तो बाकी महानदी, गोदावरी, कृष्णा और एक कावेरी, वो क्या, वो पूर्व की तरफ बहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय राज्य में देश के सर्वाधिक निजी वन हैं? तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन ए, उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी बागानी फसल नहीं है? तो करेक्ट आंसर आएगा इसमें तंबाकू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में जामनगर ऑयल रिफाइनरी स्थित है? तो जामनगर ऑयल रिफाइनरी है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विवेक एक्सप्रेस निम्नलिखित में से किसको डिब्रूगढ़ से जोड़ती है? तो विवेक एक्सप्रेस जोड़ती है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय स्थित है? तो उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय स्थित है गोरखपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में व्यापार वस्तुओं के परिवहन का मुख्य स्रोत क्या है? तो करेक्ट आंसर आएगा इसमें ऑप्शन सी, समुद्री परिवहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच इज टाइडल पोर्ट, कौन सा ज्वारीय बंदरगाह है? तो ऑप्शन ए करेक्ट है, कांडला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट एलिफेंट हाथी परियोजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? ये हुई थी 1992 में। और आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि प्रोजेक्ट टाइगर जो है वो कब शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो जनरल साइंस के बीच में क्वेश्चन ऐड हैं, तो value of gravity is minimum at, तो कहाँ पे होती है मिनिमम? इक्वेटर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the earth rotate on its axis from, तो पृथ्वी अपने अक्ष पर कहाँ से कहाँ घूमती है? तो ये घूमती है पश्चिम से पूर्व की तरफ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with rise in temperature viscosity of liquid is, तापमान में वृद्धि के साथ द्रव की श्यानता क्या होती है? डिक्रीज होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not an electromagnetic wave, which of the following is not an electromagnetic wave. तो करेक्ट आंसर है इसमें ऑल ऑफ दीज। तो इनमें से कोई भी जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है। तो ये जो आंसर है वो प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is use to see distant objects. तो दूरस्थ वस्तुओं को देखने के लिए क्या प्रयुक्त होता है? Option B telescope. Next question है which lens is used for correcting hypermetropia. तो दीर्घ दृष्टि को ठीक करने के लिए कौन से लेंस प्रयुक्त होते हैं? Convex lens. नेक्स्ट क्वेश्चन है रबर इज आ, तो रबर क्या है एक, ये है इंसुलेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which process is used in atom bomb. तो परमाणु बम में कौन सी विधि प्रयुक्त होती है? तो ये होती है न्यूक्लियर फिजन, और हाइड्रोजन बॉम्ब में प्रयुक्त होती है न्यूक्लियर फ्यूजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which acid is present in human stomach. तो हमारे कौन सा अम्ल मानव जठर में उपस्थित है? तो करेक्ट आंसर आएगा H C L, hydrochloric acid. Next question क्या है, the which is use to prepare the voters ink. तो मतदान में प्रयुक्त होने वाली स्याही जो हमारी उंगली पे भी लगाई जाती है, तो करेक्ट आंसर आएगा किससे बनी होती है? सिल्वर नाइट्रेट से। Option B is correct. Next question है which is called strategic metal. तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option D tin. Next question है which is renewable natural resource. तो रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स कौन सा है? Sunlight. Next question main constituent of gobar gas is. तो गोबर गैस का जो प्रमुख घटक क्या है वो कौन सा है? मीथेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज रस्टिंग. तो रस्टिंग क्या है? तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आएगा कोरोजन ऑफ आयरन, तो लोहे, लोह का संक्षारण। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है density of water is maximum at. तो कब होती है पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा कब होता है? चार डिग्री सेल्सियस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है डेफिशिएंसी ऑफ प्रोटीन कॉज। तो इसका में, इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आएगा option D kwashiorkor. Next question है कि किस विटामिन की कमी से घातक अनीमिया होता है? तो अनीमिया किस का, किसकी कमी से होता है? किस विटामिन की कमी से? Vitamin B twelve. और विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व का सबसे जहरीला सांप कौन सा है? तो विश्व का सबसे जहरीला सांप कौन सा है? समुद्री सांप। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो which is the largest gland of human body is liver.
तो आगे ये हिमाचल जीके के एक्स्ट्रा दो क्वेश्चन आ गए हैं, चलो आए हैं तो इनको भी कर लेते हैं। तो कौन सा भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में है? तो करेक्ट आंसर आएगा पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी लघु हिमालय श्रेणी है, the largest lesser Himalayan range is Pir Panjal. Next question है, Kathakali is the classical dance from form of. Kathakali किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो करेक्ट आंसर क्या है इसमें? केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल किला कहाँ पर स्थित है? तो दिल्ली का लाल किला। तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन डी, दिल्ली का Lal Qila. Next question, which is the largest planet? तो सबसे बड़ा प्लेनेट कौन सा है? जुपिटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा है? तो सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है, कौन सा होता है उत्तरी गोलार्ध में? 21 जून। और सबसे छोटा होता है 22 दिसंबर। और क्वेश्चन को अगर घुमा के पूछें तो पूछेंगे कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है 22 दिसंबर और सबसे छोटा 21 जून, यानी इसके उल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुकिंग ग्लास इज आ. तो करेक्ट आंसर शीशा क्या है? मतलब लुकिंग ग्लास जिसमें हम देखते हैं, तो करेक्ट आंसर आएगा प्लेन मिरर, समतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, brass is an alloy of. तो करेक्ट आंसर आएगा ब्रास का copper and tin, option B is correct. और ब्रॉन्ज का, सॉरी इसका जो आंसर आएगा वो आएगा ब्रास। तो ब्रास किसका मिक्सचर है? तो कॉपर एंड जिंक का, और ब्रॉन्ज कॉपर एंड टिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्यूबरक्लोसिस इज कॉज्ड बाय. तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा, तो ट्यूबरक्लोसिस होता है बैक्टीरिया की वजह से। तो ऑप्शन डी आपका क्या है? बैक्टीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो कुचिपुड़ी कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला विश्व युद्ध किस दौरान हुआ था? तो ये हुआ था 1914 से 1918। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह को हरा ग्रह कहते हैं? तो किसको कहते हैं हरा ग्रह? ग्रीन, ग्रीन प्लेनेट किसको कहते हैं? अर्थ को, पृथ्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी स्थायी पवन है? तो स्थायी पवन कौन सी है इनमें से? तो करेक्ट आंसर आएगा option D, all of these. Next question है, Greenland is a part of which country? तो ग्रीनलैंड किस देश का एक भाग है? तो डेनमार्क का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है वो कहाँ पे है? राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है? तो ये है हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे पुराना बंदरगाह कौन सा है? तो कौन सा है सबसे पुराना बंदरगाह? आंसर की में जो आंसर बताया गया है उसके according option A Kolkata. Next question, which instrument is use to measure body temperature? तो शरीर का तापमान मापने के लिए कौन सा उपकरण इस्तेमाल होता है? थर्मोमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है water gas is water gas is composed of, तो वाटर गैस किससे बनती है? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is called black lead, तो ब्लैक लेड किसको बोलते हैं? ग्रेफाइट को। Option C is correct. Next question है डायरिया इज कॉज्ड बाय, तो अतिसार किससे होता है? तो करेक्ट आंसर आएगा option A virus. Next question है which is called dog star, किसे डॉग स्टार कहते हैं? तो करेक्ट आंसर आएगा option C Sirius. Next question है किससे किसे विश्व में सबसे युवा पर्वत के नाम से जाना जाता है? तो which is regarded as the youngest mountain in the world, तो हिमालयाज को। Next question which is non metallic mineral, तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आएगा option A sulphur. Next question है the first factory of synthetic rubber was set up at which place, किस जगह पर पहला कृत्रिम रबर का कारखाना स्थापित किया गया था? इसमें जो प्रोविजनल आंसर की में आंसर प्रोवाइड करवाया गया था वो करवाया गया था कानपुर, लेकिन आप इसको एक बार चेक कर लेना, तो पता नहीं मुझे कि इसका आंसर करेक्ट है या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस स्थान पर मध्य रेलवे का मुख्यालय स्थित है? Headquarter of central railways is located at which place, तो सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस स्थान पर वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई मथक स्थित है? तो वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है? पोर्ट ब्लेयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में किस राज्य का साक्षरता दर सबसे ऊंचा है, यानी सबसे अधिक हाई लिटरेसी रेट किसका है? केरल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है speed of sound is maximum in, तो ध्वनि की गति किसमें सबसे अधिक होती है? सॉलिड्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which mirror is used as back view mirror in vehicles, तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी कन्वेक्स मिरर। तो साथ साथ में जनरल साइंस के भी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मैंने आपको शुरू में ही बोला था। तो next question common salt is, तो कॉमन साल्ट क्या होता है? Sodium chloride, NaCl। Next question है किस विटामिन की कमी से हाइपर कैरोटिसिस होता है? तो करेक्ट आंसर आएगा option A vitamin A. Next question है Dead Sea is an example of, तो मृत सागर किसका उदाहरण है? तो ऑप्शन बी ग्रेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the percentage of insolation received by earth surface, तो पृथ्वी की सतह पर प्राप्त आतपन का प्रतिशत कितना है? तो पृथ्वी की सतह पर कितना पहुंचता है? 51% और एटमॉस्फेयर में 66%। नेक्स्ट क्वेश्चन है high tides are also called, तो करेक्ट आंसर है इसमें बृहत ज्वार। उच्च ज्वार को क्या कहते हैं? बृहत ज्वार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ozone depletion is mainly caused by, तो किसकी वजह से होती है ओजोन डिप्लीशन? क्लोरोफ्लोरो कार्बन की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cardamom hills are also known as, तो इलायची की पहाड़ियों को ये भी कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर आएगा येलागिरी की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून किस माह में वर्षा लाता है? तो दक्षिण पश्चिमी मानसून से वर्षा होती है जून के मंथ में, और लौटते हुए मानसून से सबसे ज़्यादा वर्षा होती है नवंबर में तमिलनाडु के तट पर, यानी कोरमंडल तट पर। और दक्षिण पश्चिमी मानसून से जून, जून महीने में जो बारिश होती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? सबसे पहले कहाँ होती है? मालाबार तट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो लाल मिट्टी पाई जाती है जहाँ पे उच्च तापमान और उच्च वर्षा होती है। तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following tree is not a softwood variety, तो मतलब किसकी लकड़ी जो है वो हल्की नहीं है? तो करेक्ट आंसर आएगा महोगनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में किस नदी में बेतवा नदी मिलती है? तो बेतवा किसकी सहायक नदी है? तो ये है यमुना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खंबात की खाड़ी निम्न निम्नांकित में से किससे संबंधित है? तो बंगाल की खाड़ी, बंगाल की सॉरी खंबात की खाड़ी से क्या मिलता है? ऑयल एंड नेचुरल गैस। तो और मन्नार की खाड़ी किसके लिए? झींगा उत्पादन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, vector of kala azar disease is, तो काला अजर रोग का वाहक कौन सा है? Sand fly. नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a flightless bird, तो निम्नांकित में से कौन सा पक्षी नहीं उड़ सकता है? तो कौन सा पक्षी नहीं उड़ सकता? Emu. Next question, the highest energy in term of calorie is produced by, तो किस किसमें पूछ रहे हैं? कैलोरी में। तो कैलोरी में सबसे ज़्यादा एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है? फैट। तो लगभग nine point one, nine point one percent. और वैसे परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है परसेंटेज के हिसाब से? तो वो प्रोवाइड है कार्बोहाइड्रेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the formation of urea always takes place in, तो कहाँ पे होता है फॉर्मेशन ऑफ यूरिया? तो लीवर में, option B is correct. Next question है, the pla the plant which prepare their own food is own food is called, तो यह क्वेश्चन आपके लिए छोड़ता हूँ कि पादप जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं क्या कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ozone depletion is mainly caused by, तो अभी ये पिछले ही पिछले पेज में आया था क्वेश्चन, तो करेक्ट आंसर आएगा chlorofluorocarbons. Next question, which continent has the largest population, तो करेक्ट आंसर आएगा option B Asia. Next question है, quinine quinine is extracted from the bark of which tree, तो quinine is extracted from the bark of which tree, क्या आंसर आना इसका? सिनकोना।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which country is known as sugar bowl of the world. तो विश्व का चीनी का कटोरा किसे कहते हैं? क्यूबा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसून क्षेत्र में अधिकतम वर्षा होती है, तो कब होती है ये? ग्रीष्म ऋतु में, यानी दक्षिण पश्चिमी मानसून से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? तो न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सबसे उत्तरी बिंदु पर सूरज की किरणें हमेशा क्या पड़ती हैं? तो ये पड़ती हैं हमेशा तिरछी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which are called the primary rocks. तो प्राइमरी रॉक्स किसको बोलते हैं? इग्नियस रॉक को, यानी आग्नेय चट्टानों को। और आपने तीन आग्नेय चट्टानों के नाम याद रखने हैं, ग्रेनाइट, गैब्रो, बेसाल्ट। और सबसे ज़्यादा डेंसिटी किसकी होती है? प्राइमरी रॉक्स की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Richter scale is used for measuring. तो रिक्टर स्केल का उपयोग क्या नापने के लिए किया जाता है? तो इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक, भूकंप की तीव्रता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सियाचिन हिमनद स्थित है। तो सियाचिन हिमनद कहाँ पे है? काराकोरम श्रृंखला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the lowest layer of atmosphere is called. तो वायुमंडल का सबसे निम्नतम स्तर कौन सा है? तो कौन सा है? क्षोभमंडल, ट्रोपोस्फेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं? तो पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं छः से बारह किलोमीटर की ऊंचाई तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह महासागर वह महासागर जिसकी गहराई सबसे अधिक है, the ocean which has the greatest depth is. तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी, प्रशांत महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है, high tides are also called. तो उच्च ज्वार को यह भी कहा जाता है, तो इसमें आंसर दिया गया स्प्रिंग टाइड, बृहत ज्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये होता है option option D, none of these. तो इसमें आपका करेक्ट आंसर जो आएगा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि बेरी बेरी किस विटामिन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, excess of water in body result in. तो करेक्ट आंसर आएगा option D, none of these. तो excess of water in body result in, तो उसको बोलते हैं एडेमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, pain relieving drug also known as. तो pain relieving drug is also known as, इसमें आंसर आएगा option D, none of these. Next question है, पेसमेकर इज रिलेटेड टू. तो पेसमेकर किससे रिलेटेड करते हैं? हार्ट से, तो option D is correct. Next question है, iron is abundantly found in. Iron प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो पाया जाता है ग्रीन वेजिटेबल्स में, ऑप्शन ए इज करेक्ट. तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ geography और जनरल साइंस के क्वेश्चंस। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो भी तैयारी कर रहे हैं उन तक मेरी जो है वीडियो पहुंच सके।
तो चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है और कल मिलेंगे हम। तो जो september, अक्टूबर और november में जो एग्ज़ाम हुए हैं उसका हिस्ट्री सेक्शन लेके।